हे फ्रेंड वेलकम डू माई चनल एबी रॉक्स टीम्स तुम आप लोगों के लिए आगें भाईयों मैच कवर करने जोगी है यूरो बास्केटबॉल का प्लीक का और भाईयों बी एल वार्सी जेडेल के बीचे मैच होने वाला एक घंटे एक तिस मिनिट बाद बात करू भा दस्त विनिंग कर सकते हो आप मेरे साथ इस चैनल पर जुड़के ग्रूप का नाम ध्यान से देख लो क्यूंकि मैं नहीं चाहता कि आपको भाई याड टीम ना मिल पाए तो चलते हैं आगे मैं टीम इसकी पोस्ट करूँगा जब लाइन नहीं करता ये ना कि आप इन्वे खेला नहीं था लेकिन मुझे लगता है कि आज एल होल वापसी कर सकता है क्योंकि पिछला मैच भी थोड़ा ये थोड़ा मनलब डाउन चले गए तो एल होल वापसी करेगा मेरे साथ से मिरे को लग रहा है तो आगे से बात करूई जे लॉइड की तो लोग जे हो आज बरो कि दोनों में से आई थिंग कोई एक आएगा ओपनिंग 5 में क्या पता है एल होल ना आजे क्या पता जे लॉइड लेकिन लाइन अपस में ज़रूर होंगे ये दोनों बात करूँ भाई हो शुटिंग आट की तो यहां से लूगा एक और प्लेयर जिसका नहां है भाई हो मे लिए प्लेयर जिसका नहां है एक परसंट लेक्शन ती देखो लाइन अपस कि अगर आप टीम बनाते हो तो आपके लॉस के चांसी 99 परसंट होते हैं और जैसे की बात करूँ पावर फोवरड की तो यहां से लूगा एन हायस को अब लोगों नहों क्या किया कि एन हायस को क लिए मतलब आपके की बाई इसको कैप्टन रखें भाई आपकी चौइस है कैप्टन रखना ना रखना लेकिन मैं आपको अगर सही राय दूं तो आइन हायस को ग्रैंड लीग में ट्राय करो स्मॉल लीग में फायदा नहीं है और आगे से बात तो यहांसे मैं को और प्ले में भी खेला हुए ऐसा ज़रूरी नहीं कि ये यूरोप लीग में खेला है अलग अलग लीग्स है और आज इसके चलने के भी अधुनिक चांस है और आगे से बात करूँ एर रुबिट की तो एर रुबिट ऑलसो ए गुड प्लेयर लो क्रेडिट में खतर राग परफॉर्मे तो यहीं मेरी टीम भाईयों मिलता हूं अगली वीडियो मगले मैं आज के प्रेडिक्शन के साथ अभी के लिए भाई फ्रेंड्स आपका दिन शुब रहे